Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बनाना चोको walnut cake. ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, स्पंजी और मॉइस्ट होता है, बहुत ही टेस्टी। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। एक ब्लेंडिंग जार लिया है मैंने, इसे साइड में रखेंगे। ये दो पके हुए केले लिए मैंने, इन्हें छील कर हम स्लाइसेस में कट करके इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इन्हें मिक्सिंग बोल में इलेक्ट्रिक बीटर से भी बीट कर सकते हैं। मिक्सिंग बोल में डाल के आप इन्हें फोक से भी मैश कर सकते हैं, बट ये बहुत ही आसान तरीका है, सभी के पास ब्लेंडिंग जार होता है। ये दोनों केले मैंने स्लाइसेस में कट करके इसमें डाल दिए। ये देखिए, अब हम इसमें आधा कप चीनी ऐड करेंगे और वन थर्ड कप हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप एक कटोरी सेट कर लें, उसी से सारा मेजरमेंट लें। अब ढक्कन लगाकर इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब एक मिक्सिंग बोल लेंगे और इन्हें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इस पर लगाएंगे एक स्ट्रेनर और अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को इस पर छानेंगे। ये एक कप मैंने मैदा लिया है, ये टू फिफ्टी एम एल का कप है, तो ये एक कप मैंने मैदा ऐड किया है। आप कोई भी कटोरी सेट कर सकते हैं, उससे सारे मेजरमेंट ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे one teaspoon baking powder, one fourth teaspoon डालेंगे बेकिंग सोडा। अब हम डालेंगे one fourth cup cocoa powder, क्योंकि हम चॉकलेट cake बना रहे हैं तो इसे तो डालना ही पड़ेगा। अब अच्छे से इसे डालकर मिक्स कर लेते हैं। इसमें वन फोर्थ टीस्पून हम सॉल्ट भी डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत एनहेंस हो जाता है cake का। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें इस तरह से और छान लें। इस तरह से छानने से मिक्स करके क्या होता है, इसमें बहुत बढ़िया से एयर ट्रैप हो जाती है और जब हम cake बनाते हैं तो बहुत बढ़िया से राइज होता है। तो आप चाहें तो इसे बैचेस में भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने सारा इसी में छान दिया। ये थोड़ा सा बचा है, इसे भी अच्छे से छान लेते हैं मिक्स करके। ये देखिए इस तरह से ये हमने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को वेट इंग्रेडिएंट्स के ऊपर छान दिया है। अब हम एक स्पैचुला या विस्क की हेल्प से धीरे धीरे इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से।
पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। ये देखिए इस तरह से जो हमने banana, ऑयल और चीनी ब्लेंड करके रखी थी ना, उसमें हमने ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर लिया है। अब ये काफ़ी गाढ़ा है तो हमने लिया है हाफ कप दूध। बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे दूध लिया है मैंने, बिल्कुल ठंडा दूध हमने नहीं यूज़ करना है। इसे थोड़ा थोड़ा ऐड करके मिक्स करेंगे। दूध हम उतना ही ऐड करेंगे जितने में इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट हो जाए। बिल्कुल रिबन लाइक कंसिस्टेंसी हमने इसकी रखनी है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत ज़्यादा पतला हमने बैटर नहीं करना है। ये देखिए अभी बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है और ये दो टेबलस्पून दूध के बच गए हैं, तो ये हम ऐड नहीं करेंगे वरना ये बैटर बहुत पतला हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून वनीला एसेंस और वन टीस्पून ही वाइट विनेगर ऐड करेंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से एक ही डायरेक्शन में हम धीरे धीरे मिक्स करेंगे इस तरह से। अब ये cake का बैटर बिल्कुल रेडी है, तो हम इसे जल्दी से cake टिन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये मैंने एक cake टिन लिया है जिसे मैंने अच्छे से ग्रीस करके बटर पेपर लगा दिया है। बटर पेपर को भी अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो अपने cake टिन को सिंपली ऑयल से ग्रीस करके या बटर से ग्रीस करके उस पर मैदा छिड़क सकते हैं, तब भी आपका cake आसानी से निकल आएगा। ये देखिए cake की कंसिस्टेंसी इस तरह की रखनी है हमने, बिल्कुल रिबन लाइक। ये मैंने सारा बैटर इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे वॉलनट। तो मैंने दो टेबलस्पून वॉलनट लिए हैं, अखरोट। अब हम इसमें अखरोट में डालेंगे हाफ टी स्पून मैदा। मैदे से अच्छे से इन्हें कोट कर देंगे। इस तरह से करने से क्या होता है, जब हम ये वॉलनट इसके ऊपर डालेंगे तो ये नीचे नहीं बैठेंगे cake के बैटर में। आप चाहें तो cake के बैटर में भी ड्राई फ्रूट्स मिक्स कर सकते हैं, बट ये इस तरह से मैं ऊपर से डालूंगी और थोड़ा सा टैप करेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई रखी है जिसे पंद्रह मिनट के लिए मैंने प्री हीट कर लिया। इसमें नमक बिछाया है मैंने, काफ़ी बार बेकिंग के लिए यूज़ किया है। एक प्लेट रखी है, अब इसमें हम cake टिन रख देंगे। आप चाहें तो इसे कुकर में भी बेक कर सकते हैं। ढक्कन लगाकर बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसे फिफ्टी मिनट्स तक बेक करेंगे। ये देखिए फिफ्टी मिनट्स हो चुके हैं। ये कितना बढ़िया से राइज हुआ है। बीच में आप इसे एक बार चेक भी कर सकते हैं, जैसे ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद। ये देखिए टूथपिक डाल के हम अब इसे चेक करेंगे। ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकली है इसकी टूथपिक। तो cake बिल्कुल बेक हो चुका है अच्छे से और इसने साइड्स भी छोड़ दिए। कढ़ाई में इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे इसी तरह से। अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और इसे आधे घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इस तरह से एक नाइफ से इसकी साइड्स क्लीन कर लेंगे। ये देखिए इसकी साइड्स बिल्कुल क्लीन है, इसने अपने आप छोड़ दिए हैं।
अगर आप इसे ठंड गरम गरम डीमोल्ड करेंगे तो क्या होगा, ये टूट जाएगा। अब एक प्लेट की हेल्प से इस तरह से इसे डीमोल्ड कर लेंगे। टैप करेंगे पीछे से और धीरे से निकाल लेंगे। ये देखिए, इसका बटर पेपर निकाल लेंगे धीरे से। बहुत ही बढ़िया से ये cake बेक हुआ है। ये देखिए, अब हम इसे एक और प्लेट लगाकर इस तरह से सीधा कर लेंगे। तो देखा आपने, इसे बनाना कितना आसान है। बनाना चोको वॉलनट cake हमारा बिल्कुल रेडी है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। ये देखिए कितना बढ़िया से राइज हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट, स्पंजी और मॉइस्ट बना है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। Thanks for watching.